हेलो यूट्यूब कैसे हैं आप सब मैं हूँ नीरज और आप देख रहे हैं आपका चैनल टेक्स सही है तो फ्रेंड्स आज फिर से आगया हूँ आप सब के सामने एक नई वीडियो लेकर आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो यूट्यूबर्स के लिए है जी हाँ फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप एक यूट्यूबर हैं और यूट्यूबर वीडियो अपलोड करते हैं और आप सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है इस वीडियो में आपको बताऊँगा कैसे आप अपना सब्सक्राइबर काउंट बढ़ा सकते हैं वो भी बिल्कुल फ्री और बहुत कम समय में तो वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है वीडियो को end तक जरूर देखिएगा step by step आपको समझाऊगा और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को like कीजिएगा ज़यद ज़यद आपने friends को share कीजिएगा और चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करके बैला कान का बटन दवाना बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि इसी तरह की interesting वीडियो लेकर मैं आप सब के सामने आता रहता हूँ तो चलिए बिना दरी किये वे start करते हैं आज का ये वीडियो तो friends अगर आप एक YouTuber हैं और YouTuber वीडियोज अपलोड करते हैं और आप नए YouTuber है खासकर और आपको subscriber चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए है तो बहुती कम समय में बिलकुल free आप कैसे subscriber बढ़ा सकते हैं वो तरीका मैं आज आपको बताने वाला हूँ तो चलिए start कर लेते हैं कैसे इसको करना है तो सबसे पहले आपने अपने mobile पर open कर लेना है अपना Chrome browser Chrome browser आप जैसे ही open करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपने क्या करना है उपर टॉप पे आपको 3 dot दिख रहे होंगे यहाँ पर क्लिक कर लेना है यहाँ पर आपको एक option मिलेगा desktop site का तो यहाँ पर जाके आपने क्लिक कर लेना है तो desktop view पर आप जो भी खोलेंगे वो open होगा इसके बाद simple आपने यहाँ पर YouTube open कर लेना है आप search करके भी YouTube open कर सकते हैं तो यह देखिए मेरा channel जो है वो YouTube पर open हो चुका है आपको दिखा देता हूँ कि देखे मेरी profile बनी हुई आपको यहाँ पर दिख रही होगी तो आपने क्या करना है simple अपनी profile पर click कर लेना है profile पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपने क्या करना है your channel आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा तो आपने वहाँ पर tap कर लेना है जैसे आप यहाँ पर tap करेंगे तो नीचे देखे आपको तीन option दिख रहे होंगे share, copy and edit तो आप यहाँ पर आपने क्या करना है जो second वाल option है copy का उस पर click कर लेना है तो यहाँ पर लिखाओ आ जाएगा URL copied तो आपका URL जो है वो copy हो चुका है अब आपने क्या करना है आपने simple इसको बन कर लेना है chrome browser को अब आपने चले जाना है notes पे आपके mobile पर notes का application होगा notes पर आप चले जाएए notes को आप open कीजिए और यहाँ पर new note आप create कर लिजिए आपका note open होगा आपर plus का icon आएगा plus का icon पर आप click कर लिजिए तो यहाँ पर आपने क्या करना है यहाँ पर आपने simple press and hold करना है और जो URL आपने copy किया था उसको यहाँ पर paste कर देना है जैसे आप इस URL को paste करेंगे तो कुछ इस तरह का URL आएगा अब आपने यहाँ पर क्या करना है इसको यह चीज आपने यहाँ पर जहां तक आपका question mark है वहाँ तक delete कर लेना है तो यह आपके channel का URL है अब यहाँ पर आपने simple थोड़ा URL को edit करना है तो यहाँ पर आपने क्या लिखना है वो आपको बता देता हूँ आपने यहाँ पर लिखना है question mark question mark के बाद आपने लिखना है sub underscore confirmation is equal to one यह आपने URL में add कर लेना है और simple अपने URL को आपने यहाँ से copy कर लेना है आप जैसे अपने URL को यहाँ से copy कर लेंगे पूरा आपने notes बन कर लेना है और फिर से चले जाना है अपने YouTube पर Chrome browser open करके अब आपने क्या करना है तो यह आपका YouTube का जो channel है वो open हुआ है तो आपने यहाँ से switch account कर लेना है और किसी दूसरे account से अपना YouTube open कर ला है यह मैं आपको क्यों बता रहा हूँ क्योंकि मान लीजे आप कोई और आदमी अपना YouTube channel खोल रहा है और उसने देखिए यहाँ पर text आई है जो है वो subscribe नहीं किया है तो मान लीजे आप अपना channel का URL किसी को share करते हैं और वो आपका URL जो है वो open करता है तो हम आप क्या करेंगे URL के section पर जाएंगे और URL को यहाँ पर simple paste कर लेंगे जो अभी हमने copy किया था और जैसे हम इसको okay करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर आपके पास एक dialogue box आ जाएगा ऐसे और यहाँ पर लिखा हूँ आएगा confirm channel subscription Are you sure you want to subscribe to text अभी है तो आप जब आप यहाँ पर subscribe पर click करेंगे तभी आप इस channel पर visit कर सकते हैं तो यह मान के चलिए कि most of the people यहाँ पर आपके channel को subscribe कर लेंगे क्योंकि उनके पास option आएगा वो तुरंट subscribe के यहाँ पर button पर या subscribe के option पर click कर लेंगे channel पर visit करने के लिए चाहे वो जानबूच कर करें चाहे वो बिना जाने करें लेकिन बहुत सारे लोग यहाँ पर click कर लेंगे तो यह एक तरीका है जिससे आप अपने subscriber बढ़ा सकते हैं symbol आपको अपने URL पर थोड़ा सा change करना है और आप यहाँ से एक तरीका ढूंट सकते हैं जिससे कि आपके subscriber बढ़ सकते हैं बहुती अच्छा तरीका है बहुती काम का तरीका है यहाँ से आप अपने subscriber जो है वो बढ़ा सकते हैं तो अब क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ फिर से करके यहाँ पर आप URL जैसे paste करेगा कोई भी आदमी अपने channel पर उसके पास ऐसे dialogue box आएगा और जैसे ही वो यहाँ पर click कर लेगा तो आपका channel automatically subscribe हो जाएगा देखे अभी subscribe नहीं था और अब subscribe हो गया है तब वो आपके channel पर visit कर पाएगा तो friends यह था हमारा आज का वीडियो तो कैसा लगा आपका वीडियो मुझे जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आया है तो please वीडियो को एक like जरूर कीजिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करके bell icon का button दबाना बिलकुल मत भूलिएगा क्योंकि इसी तरह की वीडियो लेकर मैं आप सब के सामने आता रहता हूँ तो friends आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में